पटवारियों के मुद्दे पर अकाली दल के सीनियर लीडर विक्रम मजीठिया ने मुख्यमंतरी भगवंतमान और आप सरकार को घीरा है विक्रम मजीठिया ने मुख्यमंतरी भगवंतमान के पटवारियों को किये वादों को भी छूटा करार दिया तो वहीं पटवारी यूनियन ने भी पंजाब सरकार की तरफ से किये वादों को पूरा ना करने पर विरोज जताया है विक्रम मजठिया ने ट्वीट कर कहा कि मान साहिब आप कहते थे कि नए पटवारीों की ट्रेनिंग कम करके एक साल कर दी है और ट्रेनिंग के दोरान 19,900 रुपे सम्मान भत्ता मिलेगा और ट्रेनिंग भी सर्विस का हिस्सा मानी जाएगी इससे एक साल हो गया लेकिन कुछ भी नहीं इन्हें अभी भी 5,000 रुपे मासिक भत्ता मिल रहा है और DLR से नाटिफिकेशन आ गया है कि ट्रेनिंग डेट साल की रहेगी मतादे पटवारी के तौर पर ड्यूटी जॉइन करने वाले कुछ युवाओं ने बताया है कि उन्हें न्यूकती पत्र देते समय भी CM भगवतमान ने अपने वादो को धोराया था उन्होंने कहा था कि उनका ट्रेनिंग पीरियट एक साल का होगा लेकिन अब DLR की नॉटिफिकेशन से ये पूरी तरह से साफ हो गया है कि उन्हें इससे कोई फायदा नहीं होने वाला पटवारियों का पहले की तरह डीट साल ट्रेनिंग पीरियट होगा इस दोरान उन्हें भत्ता भी 5,000 रुपिया दिया जाएगा जो मंड्रेगा के एक वरकर से भी कम है तो वहीं उनका ट्रेनिंग पीरियट भी उनके सर्विस का हिस्सा नहीं माना जाएगा